नमस्कार, आपका ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मेरा नाम मिंकल वर्मा है और आज अपन Akshar Gyan में अह को पढ़ेंगे। वैसे तो अह कुछ नहीं होता, फिर भी हम इसे पढ़ेंगे। अपन पढ़ अपन ने अभी तक Akshar Gyan के अंदर वर्णमाला में से, स्वरों में से अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, ओ, अंग तक पढ़ लिया था। हमने अभी तक पढ़ा था अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, आई से ऐनक, ओ से औखली, औ से औरत, अंग से अंगूर। हमने अभी तक यहाँ तक पढ़ लिया था और आज अपन पढ़ेंगे अह खाली। क्या पढ़ेंगे अपन? अह खाली। हम्म, अह खाली कैसा होता है? अ और उसके आगे अगर आप दो बिंदी लगा दो तो वो बन जाएगा आपका अह खाली। क्या है? अ और उसके साथ में अगर आपने पीछे दो बिंदी लगा दी तो वो बन गया आपका अह खाली। देखो यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा खड़ा है जो कि बहुत ही प्यारा है, एकदम क्यूट और स्मार्ट सा। अब ये बच्चा देखो क्या गा रहा है, अ हा हा हा, मतलब अह खाली, अह कुछ नहीं होता है। यहाँ पर लिखा है अह, अह से अह होता है बिल्कुल खाली, जैसे भोजन के बिन थाली। क्या बोल रहा है यहाँ पे? यहाँ पर बोल रहा है अह से अह होता है बिल्कुल खाली, जैसे भोजन बिन थाली। ओके, वापस पढ़ते हैं। अह से होता है अह बिल्कुल खाली, जैसे भोजन के थाली। अब अपन इसे साउंड के साथ देखते हैं बच्चों। ज्यादा ही दौड़ रहे हैं।
अ, ह, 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 अ, ह।
हाँ,
अ से होता है बिल्कुल खाली, जैसे भोजन के बिन थाली।
एक बार फिर से देखिए बच्चों।
अहा हा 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 अहा।
अक्ष
अहा से आहा होता है बिल्कुल खाली, जैसे भोजन के बिन थाली।
खाली जैसे भोजन बिन थाली। तो हमने Akshar Gyan के अंदर हमने स्वर पढ़ लिए हैं। अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अ। हमने यहाँ तक पढ़ लिया है। आप भी बोलो एक बार मेरे साथ, कहाँ तक पढ़ा है हमने? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अ। ठीक है। अह होता है खाली, अह होता है बिल्कुल खाली, जैसे भोजन बिन थाली। अब यहाँ तक आप वापस पढ़ोगे, बार बार इन्हें पढ़ोगे जब तक आपको अ से लेके अह तक याद नहीं हो जाता। आप इन्हें बार बार पढ़िए, समझिए। तब तक के लिए धन्यवाद।